Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, ये वीडियो एमबीबीएस की स्टडी कर रहे स्टूडेंट और नीट एस्पिरेंट दोनों के लिए है, क्योंकि जो अभी नीट एस्पिरेंट हैं वही neet 21 की एग्ज़ाम के बाद किसी मेडिकल कॉलेज में एमबीबीएस स्टूडेंट होंगे और जो ऑलरेडी मेडिकल कॉलेजेज में एमबीबीएस कर रहे हैं उनके लिए भी ये इम्पोर्टेंट है। तो NMC ने रेगिंग रोकने के लिए एक रेगुलेशन का ड्राफ्ट तैयार किया है और साढ़े चार साल एमबीबीएस कोर्स कंप्लीट होने के बाद जो इंटर्नशिप होती है उसके रेगुलेशन का भी ड्राफ्ट तैयार किया है। ये दोनों ड्राफ्ट अलग-अलग हैं। अभी NMC ने इसी के रिगार्डिंग एक पब्लिक नोटिस जारी किया है जिसमें कहा गया है कि रूल एंड रेगुलेशन के इन दोनों ड्राफ्ट के बारे में पब्लिक से कमेंट्स इनवाइट किए जाते हैं और 7 अगस्त से पहले इनके बारे में NMC को मेल आईडी पर अपने कमेंट्स आप भेज सकते हैं। N M C dot O R G dot in की वेबसाइट पर ये दोनों ड्राफ्ट अवेलेबल हैं। रैगिंग को रोकने के बारे में गाइडलाइन, रूल्स और रेगुलेशन के ड्राफ्ट को आप डाउनलोड करके रीड कर सकते हैं। इसी प्रकार से कंपलसरी रोटेटिंग इंटर्नशिप के ड्राफ्ट को भी डाउनलोड करके आप रीड कर सकते हैं। अगर इन दोनों ड्राफ्ट के रिगार्डिंग आपके कोई कमेंट्स और सुझाव हैं तो आप NMC को 7 अगस्त से पहले पहले मेल कर सकते हैं। इसके बारे में इन ड्राफ्ट को फाइनल इसके बाद में किया जाएगा। ये ड्राफ्ट काफ़ी बड़े होने के कारण मैं वीडियो में इसको नहीं समझा पाऊंगा, नहीं तो मैं आपको इसके हर एक पॉइंट समझा देता। मैं ये समझता हूँ कि आप नीट एस्पिरेंट होने के कारण समय के अभाव में आप ये सब नहीं कर पाएंगे। इस कारण इंडिया के वेरियस मेडिकल कॉलेजेस में एमबीबीएस कर रहे स्टूडेंट्स से मैं ये आग्रह करूंगा कि इन दोनों ड्राफ्ट्स को ध्यानपूर्वक पढ़ें और अपने कमेंट्स ज़रूर NMC को मेल करें ताकि सभी नीट एस्पिरेंट को फ़ायदा हो सके। तो बच्चों, ये जानकारी थी NMC के पब्लिक नोटिस के बारे में। आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन प्रेस करें, वीडियो को लाइक व ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं नई जानकारी के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।